रुझान तो सब लड़के लड़कियों का एक ही तरफ होता है। आठ दस साल की उम्र से छोड़ दीजिए, एक आध दो ही होंगे जो कहेंगे कि हम पढ़ना चाहते हैं, बाकी सब इसी में लग जाएंगे। गोद भरो आंदोलन। जिस भी समाज में, देश में साक्षरता बढ़ती है, वहाँ प्रजनन दर अपने आप कम हो जाती है। आप जो करना चाहते हो, आप जैसे जीना चाहते हो, वो बात लोगों के ढर्रे के विपरीत जाती है, तो वो तो दबाव बनाएंगे ही।
प्रणाम सर। अ, मेरा विवाह हुआ था सर, उसके बाद दो बच्चे हुए हमें। पत्नी मेरी गृहिणी है और एक बेटा है पहले, फिर उसके बाद बेटी हुई, परंतु कुछ मेडिकल कंडीशन के कारण उसकी मृत्यु हो गई थी। अभी एक लड़का ही है साढ़े तीन साल का। तो अब फिर से जो है थोड़ा सा पत्नी की तरफ से भी और पत्नी के घर वालों की तरफ से भी थोड़ा सा प्रेशर वही आ रहा है जो कि भाई एक बच्चा और किया जाए। अब मैंने पत्नी को तो समझाया, परंतु वो नहीं समझ पा रही इसको। अच्छा, मेरे माता पिता भी हैं या मेरी पत्नी के माता पिता भी हैं जो, उनको ये चीज़ें समझाना कि भाई ये एनवायरनमेंट के लिए ख़तरा है या बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, हम कैसे काम चलाएंगे, बहुत ध्यान देना पड़ता है इस चीज़ पे, तो वो भी उनको समझाना बड़ा मुश्किल हो रहा है। अब जो मेरी पत्नी है मान लो, तो वो अगर उसको उसके माँ बाप उससे मतलब जैसे वो चाहते हैं कि भाई ये कहीं उलझी रहे, तो उसको उलझाने के लिए वो चाहते हैं कि भाई आप एक बच्चा पैदा कर लो, इसका टाइम निकल जाएगा, इसमें ये हो जाएगा। सेम कंडीशन मेरे साथ है, अगर वो नहीं किसी और काम में लगी रहती है तो फिर मुझे परेशान करना थोड़ा सा चलता रहता है उसका। तो अब मुझे ये समझ नहीं आ पा रहा है कि भाई मैं उसको कैसे समझाऊं या उसके माँ बाप को कैसे समझाऊं, और अगर नहीं करता हूं दूसरा बच्चा या कोई ऐसा चीज़ उसको नहीं देता हूं, मान लो नौकरी वो करने में अभी समर्थ नहीं है पत्नी मेरी, तो अगर उसको वहाँ कहीं और नहीं उलझा उलझा सकता तो फिर उसका क्या सॉल्यूशन करूँ, क्या इस कैसे इससे निकलूँ, ये समझ नहीं आ रहा।
नहीं, समर्थ नहीं है नौकरी करने की तो समर्थ बनाइए,
सर शैक्षणिक योग्यता इतनी नहीं है, नॉर्मल।
तो बढ़ाइए शैक्षणिक योग्यता, दसवीं बारहवीं मैट्रिक कॉलेज जो भी है पास कराइए। ये बात इतनी अविश्वसनीय क्यों लग रही है?
इसलिए थोड़ा सा क्योंकि पढ़ाई की तरफ भी उसका इतना रुझान है नहीं है।
रुझान तो सब लड़के लड़कियों का एक ही तरफ होता है, है ना? रुझान पैदा करवाना पड़ता है, नहीं तो आप लड़के लड़कियों को आठ दस साल की उम्र से छोड़ दीजिए, एक आध दो ही होंगे जो कहेंगे कि हम पढ़ना चाहते हैं, बाकी सब इसी में लग जाएंगे, गोद भरो आंदोलन। तो प्राकृतिक रुझान तो सबका यही होता है। हम्म? अब समस्या इसमें ये नहीं है कि आप जानते नहीं कि क्या करना चाहिए, आपको अड़चन ये आ रही है कि जो करना चाहिए उसमें श्रम बहुत लगेगा, ये है आपकी अड़चन। तो उसमें तो मैं कोई सहायता नहीं कर सकता, वो श्रम तो आपको ही करना पड़ेगा। वो श्रम नहीं करेंगे तो फिर वही समाधान है कि दूसरा बच्चा, तीसरा बच्चा, जो भी है करिए। भी आपके लिए तो ये एक बात एक बड़ी जिम्मेदारी की तरह है ना। पत्नी अगर बहुत पढ़ी लिखी नहीं है तो ये जिम्मेदारी की बात है कि अब उनको पढ़ाना लिखाना है, और यही तो पहला काम होना चाहिए। भाई आप अपने आप को पति की तरह देखें या मित्र की तरह देखें या बाप की तरह देखें, हम्म, या सलाहकार की तरह देखें, तो आपके सामने कोई होता है, आप उसको पहली सलाह क्या देते हो, पढ़ाई करो या बच्चा पैदा करो? कोई सामने है आपके और एक बच्चा पहले से है फिलहाल, तो उसको आप क्या सलाह दोगे कि पढ़ो या बच्चा करो? पढ़ने की सलाह दोगे ना। तो हर नाते आपका कर्तव्य यही है कि पढ़ने की ओर उनको प्रेरित करें। तो पहले तो पढ़ने में लग जाएंगे चार पाँच साल, फिर पढ़ाई के बाद नौकरी ढूंढनी है और नौकरी में जमना, उसमें और चार पाँच साल लग जाएंगे। हम्म, इतने में समय भी बीत जाएगा और बुद्धि भी थोड़ी विकसित हो जाएगी। देखिए, जो भी लोग एक सही ज़िंदगी जीना चाहते हो वो ये समस्या तो लेकर आए ही नहीं कि हम सही ज़िंदगी जीना चाहते हैं, गलत निर्णय से बचना चाहते हैं, लेकिन लोग बहुत दबाव बना रहे हैं। लोग दबाव नहीं बनाएंगे तो क्या करेंगे? दबाव तो बनाना लोगों का काम है। आप जो करना चाहते हो, आप जैसे जीना चाहते हो, वो बात लोगों के ढर्रे के विपरीत जाती है, तो वो तो दबाव बनाएंगे ही। इसमें नई चीज़ क्या है? इसको लेकर के अब रोना क्या? ये तो होना ही है।
इसका कोई समाधान नहीं। इसका तो यही है कि अच्छा तेरे पास समय ज़्यादा है, दिन भर खाली बैठी रहती है, चल तेरा एडमिशन कराते हैं, कराइए एडमिशन या डिस्टेंस एजुकेशन, जो भी हो वो आपको देखना है कि कौन सा साथ सार्थक तरीका है उचित उसको पढ़ाने के लिए। जब ज्योमेट्री की प्रॉब्लम सामने आएगी ना, हम्म, दिमाग से बाकी सब फितूर उतर जाएंगे। क्यों भाई? हम्म, अब पूछ रहा है, हाँ भाई बताओ ज़रा इलेक्ट्रोलिसिस की थ्योरी, तो उसमें लोरी थोड़ी सुनाओगे? और वही सब थ्योरीज पढ़ी नहीं है बचपन से, इसीलिए लोरी लोरी ज़्यादा याद आता है। ये तो जाना हुआ प्रमाणित सिद्ध तथ्य है कि जिस भी समाज में, देश में साक्षरता बढ़ती है, वहाँ प्रजनन दर अपने आप कम हो जाती है। इन दोनों में इन्वर्स कोरिलेशन रहता है हमेशा, हर जगह। कहने वाले ये भी कहते हैं कि literacy is a great contraceptive. जितना आगे पढ़ते जाओ, ये बच्चा पैदा करने का कार्यक्रम अपने आप ही कम होता जाता है। आप पीएचडी कर लीजिए, पीएचडी करते करते ही आप तीस पैंतीस के हो जाएंगे। टालते चलिए, टालते चलिए, और जब आप खूब टाल लेते हैं तो उसके बाद समझ में आ जाता है कि अच्छा ही किया टाल दिया। ऐसी नज़रों से मत देखो, मेरे पास इससे ज़्यादा कोई समाधान नहीं है। आगे की मेहनत आपको ही करनी है।
आचार्य जी एक प्रश्न और था मेरा। आ, जैसे कोई गृहस्थ है सर, तो अभी वो आध्यात्म की तरफ चलने उसने शुरू कर दिया है, तो थोड़ा सा जो ये शरीर से संबंधित जितनी भी क्रियाएं हैं, मान लीजिए क्या काम वासना सेक्स है, तो उसका एक गृहस्थ के जीवन में क्या स्थान रहता है? जैसे मैं अपना ही आपको दे देता हूँ एग्जाम्पल। अगर जैसे जब से मैंने आपको सुनना शुरू किया है तो मैंने थोड़ा सा इसको काम वासना को अवॉइड करने की कोशिश करी, तो अब पत्नी की तरफ से फिर विरोध आ जाता है। उसको ये लगता है कि भाई पकड़ जो है ढीली हो रही है, तो किसी और तरीके से कोशिश करती है पकड़ को टाइट करने की।
देखो, अध्यात्म का मतलब होता है बेहतरी, ऊंचाई, हम्म, इसकी ओर बढ़ना। तो सीधा सा सवाल जो आपका है वो ये आध्यात्मिक आदमी की ज़िंदगी में सेक्स बचता है कि नहीं, और वो करता है तो किसके साथ, कैसे, कब, कहाँ, ये सब। ये जो पारंपरिक बात रही है कि अध्यात्म के साथ साथ काम वासना क्षीण हो जाती है, वो बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। लेकिन उसमें ये बात भी है कि फिर आपकी वासना आपके मूल्यों का एक प्रतिबिंब बन जाती है, कि एक उद्घोषणा बन जाती है कि मुझे क्या चीज़ पसंद है। पहले आप एक साधारण आदमी थे जिसकी साधारण बल्कि निम्न तल के मूल्य थे, तो उसी तल का आप कोई साथी भी चुन लेते थे। आध्यात्मिक व्यक्ति चूंकि ऊंचाइयों का प्रेमी होता है, उच्चता का, तो इसीलिए वो फिर सेक्स को एक साधारण मनोरंजन की तरह नहीं इस्तेमाल करता। हम्म? पत्नी ही है घर में, मान लीजिए आपने कह दिया कि तुम्हें पढ़ना है, ठीक, तुम्हें ग्रेजुएशन करनी है, और वो पढ़ नहीं रही हैं, इधर उधर की बात कर रही हैं, जैसे आपने कहा वो पकड़ टाइट करने की कोशिश कर रही हैं, ये सब है। आध्यात्मिक आदमी ऐसी स्थिति में वासना की ओर बढ़ ही नहीं पाएगा, वो उत्तेजना अनुभव ही नहीं करेगा। उसने अपने शरीर को अपने मूल्यों के साथ अलाइन कर दिया है। आप उसको कह रहे हैं पढ़ो, वो कह रही नहीं मुझे पढ़ना नहीं है, मुझे तुम्हारे साथ सोना है। आप कहेंगे मैं सो ही नहीं सकता तेरे साथ, क्योंकि अभी जो तेरी हालत है ये मेरे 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 मूल्यों के बिल्कुल विपरीत है। मैं रिस्पेक्ट ही नहीं करता तेरी इस स्थिति की और तेरे इस इस हठ की, इस जिद की, तो नहीं हो पाएगा। हाँ, तू बहुत अच्छे नंबर ला के दिखा दे, तू कोई ऐसा सवाल हल करके दिखा दे ना जो कठिन है, तुझसे हो नहीं रहा था, तू कहीं पे कुछ दिखा तो जो तुझ में मूल्यवान है, सम्माननीय है, तब तू किसी सुख की हकदार बनेगी और तब मैं भी अपने आप को ये अधिकार दे पाऊंगा कि तेरे मेरे बीच में सुख का आदान प्रदान हो। नहीं तो तेरे साथ होना ऐसी सी बात होगी जैसे कोई जानवर जाकर के कीचड़ में लोटे, उसमें क्या गरिमा है। हम्म? तो आप जैसे होते हो, आपके जीवन के सारे कर्म वैसे ही होते हैं, आपकी सेक्सुअल एक्टिविटी भी फिर वैसी ही हो जाती है। घटिया आदमी अपने लिए जो सबसे घटिया किस्म का साथी होगा उसको चुन लेगा, एकदम ही सड़ा गला, उसको उसकी नज़र उसी पे जाएगी, और नज़र ही उस पे नहीं जाएगी, उसको खूबसूरत भी लगेगा। हम्म? आप सुअर के सामने फल रख दें ताज़े और मल रख दें, सुअर की आशिकी तुरंत किससे बैठ जाएगी? मल से बैठ जाएगी, फल उसको थोड़ी पसंद आएगा। तो वैसे ही जब तक हम सुअर होते हैं, जितना मल होता है वही हमको परी समान लगता है। आप जो हो उसी अनुसार तो आपको प्यार हो जाएगा ना। आप सुअर हो तो सामने टट्टी है, वही आप कहोगे तो दिल आ गया। अध्यात्म आपको भीतर से बेहतर कर देता है, आप ऊंचे हो जाते हो, फिर आपको व्यक्ति भी ऊंचा ही पसंद आता है, और ऊंचे लोग बहुत कम होते हो, मिलते नहीं। तो इसीलिए आपकी जो आवृत्ति है सेक्सुअल एक्ट की, वो अपने आप कम हो जाती है। आप अब ये नहीं कर पाओगे कि कहीं भी जाकर के कूड़े कचड़े में मुंह मार आए, आपसे होगा ही नहीं, आप चाहो तो भी नहीं होगा। आपको वैशालय भेज दिया जाएगा, यहाँ ये सब तैयार खड़ी है, पैसा दो, सेक्स करो, आपसे होगा ही नहीं, आप वापस लौट आओगे। अध्यात्म ये कर देता है आपके साथ, और यही वास्तविक ब्रह्मचर्य भी है। ब्रह्मचर्य कहता है ब्रह्म में चर्या करना, और जिसके जीवन में ब्रह्म बिल्कुल नहीं है, मैं उसके साथ चर्या कैसे कर लूं? भले ही वो मेरी भार्या हो, पर उसके जीवन में जब ब्रह्म नहीं है तो मैं उसके साथ चर्या कैसे कर लूंगा? और ब्रह्म बहुत कम लोगों के जीवन में होता है। इसीलिए सेक्सुअल एक्ट की मैं कह रहा हूं फ्रीक्वेंसी एक आध्यात्मिक आदमी की बहुत कम हो जाती है, उसे कोई मिलता ही नहीं अपने लायक।
बात आ रही है समझ में? तो sex becomes an expression of what you stand for, your deepest, your highest values. ये नहीं कि कहीं भी कुछ भी मिला, गंदा संदा मुंह मार दिया, छी हट। और बात थोबड़े की नहीं है कि मुंह से कितने खूबसूरत हो, बात जिंदगी की है। ब्रह्म यहां बैठा है कि नहीं बैठा है? हुँ? अगर है तो तुमसे हमारी निभेगी, मित्रता हो जाएगी। मित्रता में शरीर का भी आदान प्रदान हो सकता है। कोई ऐसा नियम नहीं है कि सेक्स नहीं ही करना है, पर यह नियम जरूर है कि कीचड़ में नहीं लौटना है। कोई इस लायक मिले कि उसके साथ तुम निर्वस्त्र कर सको अपने आप को, तो ही करना है। और शरीर से जब आप कपड़े उतारते हो, उस चीज का एक, एक आध्यात्मिक महत्व है। वो चीज एक आध्यात्मिक प्रतीक के रूप में भी समझी जा सकती है। कपड़ों का उतारना माने जो भीतर है उसको अनावृत करना। और आध्यात्मिक दृष्टि से देखें तो एकदम जो भीतर है वो आत्मा है, और आत्मा उसी के सामने उघाड़ी जाती है जिसके पास आत्मा को देख पाने की आंख हो। नहीं तो ये बड़ी गरिमाहीन, इनडिग्निफाइड स्थिति होती है कि आपने अपने आप को उघाड़ दिया और किसी ऐसे के सामने उघाड़ दिया जो देख भी नहीं सकता कि आप दिखाना क्या चाह रहे हो, उसको बस शरीर दिख रहा है। तो शरीर उसके सामने नग्न करो जिसके सामने आत्मा अनावृत कर सकते हो। इस बात को नियम की तरह पकड़ लो। तू मेरी आत्मा अगर देख सकता है तो ही मेरा शरीर देखना, और जो तुम्हारी आत्मा देखने की आंख ही नहीं रखता, औकात ही नहीं रखता, उसको फिर शरीर भी मत दिखाओ अपना। बात आ रही है? सेक्स का मुद्दा बहुत छोटा हो जाता है जब प्रेम का मुद्दा बहुत बड़ा हो जाता है। उसके बाद आपको पूछना नहीं पड़ता कि सेक्स अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ है, करें कि नहीं करें। फिर होना है तो होगा, नहीं होना तो सालों तक नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर वो एक सहज बात होती है।
वो उतना बड़ा हवा नहीं होता। लेकिन चूंकि हमारा समाज ऐसा है जिसमें प्रेम और अध्यात्म शून्य है बिल्कुल, तो हमारे लिए सेक्स ही बहुत बड़ी बात है। हर आदमी पगलाया घूम रहा है, सेक्स मिल जाए, सेक्स मिल जाए, और समाज पगलाया घूम रहा है कि कोई सेक्स करता पकड़ा जाए तो तुरंत उसकी पिटाई लगाएं। पीटे वो लोग जाने चाहिए ना जिनके जीवन में प्रेम नहीं है, पर समाज उनकी पिटाई बिल्कुल नहीं लगाता। सबसे बड़ा गुनाह क्या है? एक प्रेमहीन लवलेस जीवन जीना। इससे बड़ा कोई गुनाह हो सकता है? ये तो आपने अस्तित्व के प्रति ही अपराध कर दिया कि आप बिना प्रेम का जीवन जी रहे हो। लेकिन इस चीज की समाज में कोई सजा नहीं, किसी कानून में कोई प्रावधान नहीं। नहीं तो जब कानून लिखे जाएंगे तो विधानों में सबसे पहला अपराध और सबसे बड़ी सजा इसी बात की होगी। देखो प्रेमहीन कौन है, जो प्रेमहीन है इसको जरा ठोक बजा के सही करो। उससे हमें कोई मतलब नहीं, हमें मतलब ये रहता है देखो सेक्स कहाँ चल रहा है, सेक्स कहाँ चल रहा है। चार लोग मिलेंगे और वहां शुरू हो जाए गपबाजी, निश्चित ही विषय यहीं पर आकर टिकेगा कि कौन किसके साथ आजकल सो रहा है। और ये बात बिल्कुल महत्वहीन होनी चाहिए। महत्व की बात होनी चाहिए प्रेम की। और प्रेम है अगर तो सेक्स अपने आप सही जगह पे आ जाएगा, बहुत ज्यादा वो बचेगा ही नहीं, और जितना बचेगा फिर उसमें फिर सुगंध होगी, कीचड़ की बदबू नहीं। और सेक्स भी एक बहुत ऊंचा काम हो सकता है अगर सही केंद्र से किया जा रहा हो तो। हमें उस केंद्र की परवाह करनी चाहिए, सेक्सुअल एक्ट की उतनी परवाह नहीं करनी चाहिए। जिंदगी क्या मैं सही केंद्र से जी रहा हूं, मुझे सही साथी चुनना आता है, वो अगर कुछ बोल रहा है तो क्या मुझे उससे सुनना आता है? जब मैं एक इंसान को देखता हूं तो क्या मैं उसकी आंखों में उसकी आत्मा को पढ़ पाता हूं? ये होने चाहिए महत्वपूर्ण प्रश्न। इन प्रश्नों का जवाब खोजिए। ये प्रश्न अगर ठीक चल रहे हैं तो सेक्स छोटी बात है, इतना उस पर शोर शराबा मचना नहीं चाहिए, न वो इतनी बड़ी हवस बन जानी चाहिए कि कर रहा है नहीं करना। अरे यार दूसरी चीज़ पे ध्यान दो ना, असली चीज़ पे, सेक्स को पीछे रखो। होना होगा तो हो जाएगा, नहीं होना होगा तो नहीं होगा।
ये जो हमारी सेक्स ऑब्सेस्ड सोसाइटी है, इसका ऑब्सेशन इशारा करता है एक बड़ी एम्प्टीनेस, एक वॉइड की ओर। क्योंकि हमारे पास कुछ नहीं है, इसीलिए हमारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ बहुत सारा सेक्स है। जिंदगी को उच्चतर मूल्यों से भर दो, दो परिणाम होंगे। पहली बात तो ये हवस वगैरह के लिए इतना समय नहीं मिलेगा और हर किसी को हवस की नज़र से देख ही नहीं पाओगे। जब एक ऊंचे इंसान बन जाते हो ना, तो कोई साधारण स्त्री साधारण पुरुष जा रहा हो, उसको देख के तुम्हें कामना उठेगी ही नहीं। वो नंगा भी हो जाए तुम्हारे सामने तो भी तुम्हें कोई कामना नहीं उठेगी, क्योंकि तुम एक तल पर पहुंचे हुए आदमी हो। तुम ऐसे थोड़ी कि किसी ने कपड़े उतार दिए और तुम उत्तेजित हो जाओगे, होगा ही नहीं। पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये होगी, और जो पहली चीज़ है इससे क्या होगा? पहली चीज़ से ये होगा कि जो तुम्हारा समय जाता है सेक्सुअल थॉट्स में, परवर्जन्स में, वो बहुत कम हो जाएगा। और जो दूसरी चीज़ है वो ये होगी कि जब तुम सेक्सुअल एक्टिविटी करोगे तो उसका एक अर्थ होगा, उसमें एक सुंदरता होगी, उसमें एक सुगंध होगी। हम्म? वो सही जिंदगी जीने के पुरस्कार की तरह एक घटना होगी। मैंने भी सही जिंदगी जी, तुमने भी सही जिंदगी जी, और हम दोनों ने आज अपने आप को ये पुरस्कार दिया है। वो फिर ऐसे नहीं होगा कि तुम भी दिन भर लती आए गए हो और मैं भी दिन भर गरियाई गई हूं, तो रात में दोनों मिलके चलो मनोरंजन की तरह पलंग तोड़ें। ज्यादातर ऐसा ही होता है। स्त्री पुरुष दोनों ने दिन भर एक थकी बदहाल बेकार जिंदगी जी होती है, तो रात को अपने आप को थोड़ा तनाव मुक्त करने के लिए मनोरंजन की तरह फिर वो सेक्स वेक्स करते हैं। ये घटिया, सबसे घटिया तल है सेक्स का। सही सेक्स बेकार जीवन के तनाव को हटाने की विधि नहीं बन जाएगा। सही सेक्स एक ऊंचे जीवन को जीने का पुरस्कार बनेगा। मैं भी सही जी रहा हूं, तुम भी सही जी रहे हो, मैं भी दिन भर सही लड़ाई लड़के आया हूं, जख्म देखो मेरे, खून है, और तुमने भी दिन भर डट के चुनौतियों का सामना किया है। आज, अब आज हम दोनों इस बात के अधिकारी हैं कि साथ सो सकते हैं। हमारी तुम्हारी आत्मा एक है। वो जो एक सत्य है उसी के लिए दिन भर मैं भी लड़ा हूं और उसी के लिए दिन भर तुम भी डटी हो।
एक सत्य के लिए हम दोनों डटे हैं तो हम दोनों भी अब एक हो सकते हैं, शारीरिक तल भी एक हो सकते हैं। यह होता है सही सेक्स। और कोई अनिवार्यता नहीं है कि हम दोनों ही उस एक लक्ष्य के लिए ही समर्पित रहे हैं तो शरीर से भी एक होना है, कोई अनिवार्यता नहीं है। पर अगर होना है तो ठीक है, अब ठीक है, अब अनुमति है। ये थोड़ी कि फूटे हुए गोलगप्पे सी ज़िंदगी, कोई ऊपर से कुछ डाल भी रहा है तो नीचे से बहा जा रहा है और कूद रहे हो सेक्स के लिए। न पढ़े, न लिखे, न ज्ञान, न ध्यान, चाहिए संतान। ये कौन सी पाशविकता है भाई? कुछ समझ में आ रही है बात?
आचार्य जी, इसमें एक चीज़ और थी जो मैं पूछना चाहता था कि जैसे आपने कहा कि भाई जैसे जैसे मैंने थोड़ा थोड़ा आपको सुनना शुरू किया, पढ़ना शुरू किया, तो जो मेरी काम वासना थी वो अपने आप कम होती गई, तो पत्नी से फिर दूरी बनती गई। अब समस्या यह आती है कि जैसे पत्नी है अपने माता पिता के साथ डिस्कस करती है बातें सारी की सारी, तो फिर वहाँ से एक प्रेशर आ जाता है कि भाई इसका ध्यान कहीं और तो नहीं, या फिर मान लो आ जाता है कि भाई जो एक पुरुष के अहंकार को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है वो नपुंसक था कि कुछ ऐसा तो नहीं हो गया उसको, तो फिर इन सब बातों को अवॉइड ही करना पड़ेगा।
तो बुराई क्या है? हो गए नपुंसक, अच्छी बात है। तो इससे अच्छा तोहफा कोई आपको दे सकता है? आप घोषित ही कर दीजिए ना। बहुत सारे ऐसे मिल जाएँगे डॉक्टर, सौ पचास लेके वो दे देंगे आपको पूरा सर्टिफिकेट, बनवा लाइए। क्या इनका असाध्य है रोग, इनका कुछ नहीं हो सकता। बुराई क्या है? ठीक, अज्ञान के प्रति, हाँ, जीवन के निचले तलों के प्रति हाँ हम हो गए हैं नपुंसक। उनको लेकर हम में अब कोई कामना उठती ही नहीं, हम बिल्कुल नपुंसक हो गए हैं। और ऐसी नपुंसकता बहुत शुभ है, बिल्कुल शुभ है। हमारे सामने तुम जानवर खड़ा कर देते हो, हमें कोई उत्तेजना नहीं होती, हम नपुंसक हो गए हैं, बिल्कुल हो गए हैं। क्या बुराई है ऐसी नपुंसकता में? सबको मिले ऐसी नपुंसकता, बस ठीक। भला हुआ मोरी गगरी फूटी, आप सारी गगरियाँ फोड़ दीजिए, फूट गई। हम्म? रोज रोज के पनिया भरन से मैं छूटी, पानी भरने की भी अब हाँ कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, गगरी फूट चुकी है।
एक अंतिम बात मैं कहना चाहूँगा आचार्य जी। एक बार आप एक सत्र की बात थी, उसमें आपने किसी कोई छोटा बच्चा था उसकी मन, मनोस्थिति के बारे में आप बता रहे थे, तो आपने कहा कि उस बच्चे ने आपको देखा तो उसने बोला बियर। वो बच्चा माशा बियर एक कार्टून सीरीज आती है वो देखता था, तो उसने आपको देखा तो उसने कहा कि बियर। तो मेरा भी बेटा है जैसे छोटा, तो मैं एक दिन उसके साथ माशा एंड बियर देखने लग गया था। तो वो देख के मेरा मतलब मुझे लगा कि उस बच्चे ने आपको बिल्कुल सही पहचाना। उसमें छोटा बच्चा जिसका नाम माशा है वो रहता है, वो दुन, दुनिया भर की शरारतें करता है, दुनिया भर की धमा चौकड़ी मचाता है, उस हर काम उल्टे करता है, पर जब बियर आता है बियर उसके सारे काम सुधारता चला जाता है। तो मुझे उसको देख के ये फीलिंग आती है कि भाई मैं माशा हूँ, हम सब माशा हैं और आप सच में बियर हैं। धन्यवाद आचार्य जी, प्रणाम।